Hello students, welcome in Mehta digital classes. Students, आप जैसे कि जानते हैं कि मैंने आपको दो एप्लीकेशन करवा दी है। आज हम एप्लीकेशन पढ़ेंगे थर्ड। ओके स्टूडेंट्स, आज हम थर्ड एप्लीकेशन पढ़ेंगे, application for leave to attend attend a marriage. एक एप्लीकेशन लिखनी है आपको मैरिज अटेंड करने के लिए। इसमें ऐसे नहीं लिख रखा कि ब्रदर की है, सिस्टर की है, किसी की भी हो सकती है। तो यहाँ पे एज कोई मतलब कि ब्रदर सिस्टर नहीं है, आपको मैरिज के लिए एक एप्लीकेशन लिखनी है, वो किसी की भी हो सकती है। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए ये मैरिज के लिए कैसे एप्लीकेशन लिखी जाती है। तो इस क्वेश्चन में जैसे कि दे रखा है सिस्टर मैरिज, तो आपको यहाँ पे सिस्टर मैरिज, तो ब्रदर यहाँ पे होगा ब्रदर मैरिज, तो आप ब्रदर मैरिज लिख दोगे इसमें। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए क्वेश्चन पढ़ती हूँ मैं। You are Bhavna and Sanjeev, write an application to your headmistress and headmaster to grant you leave for attending your sister a sister marriage. तुम अपनी सिस्टर मैरिज के लिए क्या करनी है, तुम्हें एक एप्लीकेशन लिखनी है अपने हेडमास्टर को या कोई हेडमास्ट्रेस है उनके लिए एप्लीकेशन लिखनी है लीव के लिए। ओके, सबसे पहले आप अपना एड्रेस लिखेंगे। मैंने कि जैसे कि आपको बताया था, यहाँ पे आप ये एड्रेस दे रखा है ये भी लिख सकते हैं, या अपनी मर्जी से कोई भी एड्रेस बना के यहाँ पे आप राइट डाउन कर सकते हैं। ओके, समझ गए। अब देखिए उसके बाद में आपको एड्रेस जैसे ही लिख दोगे, जैसे जवाहर नगर बयाना ऐसे लिख रखा है इसमें। फिर देखिए आगे आपको लगानी होगी डेट, जो भी आज डेट है वो आज आप डेट लगाओगे, ट्वेंटी टू है तो ट्वेंटी टू आपको डेट लगानी है। ओके स्टूडेंट्स, जो भी डेट है वो डेट लगानी है, twenty two Jan two thousand twenty. Okay, फिर देखिए उसके बाद में हम लोग एप्लीकेशन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपको सारा मैंने बता रखा है, सारा कौन सी साइड लिखना है, लेफ्ट साइड लिखना है आपको। सारा जो होता है ना एड्रेस, फिर डेट हो गया, फिर द हेडमास्टर से लेके जो भी पोस्ट होती है ना उनके वो पोस्ट लिख के और सारा आपको लेफ्ट साइड में लिखना होता है, राइट साइड में कुछ नहीं लिखना है। ठीक है, तो अब हम एप्लीकेशन स्टार्ट करेंगे। तो आप देख भी सकते हो आपके पेज नंबर 168 पे ये एप्लीकेशन आपको मिल भी जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, आपको अच्छे से लर्न करनी है और अपनी कॉपी में राइट डाउन भी करना है। तो देखिए the headmaster government senior government secondary school Bayana Bharatpur में है। सर आप अपने स्कूल का नाम लिख दीजिएगा इसमें। ओके, फिर देखिए the headmaster Mehta senior secondary school Jaipur Harmada.
सर। तो फिर आगे हम एप्लीकेशन स्टार्ट करते हैं। <clears throat> Respectfully I beg to say that I am going to Bharatpur to attend the marriage of my sister. मैं जाऊंगा अपनी बहन की शादी अटेंड करने के लिए भरतपुर। सो, मेरी बहन की शादी है। So I shall not be able to, to attend the classes for from, जो भी डेट से आपको छुट्टी चाहिए ना वहाँ से लेके, जैसे कि 22 से आप लगाएंगे एप्लीकेशन, जिस दिन एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो उसके 2-3 दिन और आगे तक की, जैसे 22 से लेके 26 तक लिख दिया, तो इस तरीके से 4-5 दिन की छुट्टी के लिए आपको यहाँ पे जैसे कि 14 जुलाई टू 18 जुलाई लिख रखा है तो आप लिख दीजिएगा 22 जैन टू 26 जैन तक, ठीक है, जनवरी तक आप एप्लीकेशन लिख दीजिएगा। यहाँ पे आप जो डेट, डेट उसमें लगाएंगे ना एप्लीकेशन लिखने के लिए, उस डेट से लेके 3-4 दिन बाद तक की डेट लगा देंगे, जैसे कि 22 जनवरी टू 26 जनवरी। ओके, यहाँ अब मतलब कि इस दिन तक मैं क्लासेस नहीं अटेंड कर पाऊँगी या पाऊँगा जो भी है। Kindly grant me leave for 5 days only, मुझे 4 दिन की चाहिए तो 4 दिन और 5 दिन की चाहिए तो 5 दिन, लीव फॉर 5 डेज, मुझे 5 दिन की छुट्टी आप दे दीजिए। Thank you, धन्यवाद। योवर्स ऑबिडेंटली या योवर्स फेथफुली, आप दोनों ही लिख सकते हैं, F A I T H F U double L Y faithfully भी लिख सकते हैं। क्लास 8th, roll number आपके जो भी है वो लिख देना और अपना नाम। लड़कों को तो संजीव नाम लिखना है और लड़कियों को क्या नाम लिखना है, भावना। जो क्वेश्चन में जो नाम आता है ना वही आपको नेम लिखना है। ओके स्टूडेंट्स, आपको दूसरा नेम अपनी मर्जी से बना के नहीं लिखना है। और ठीक है, और क्वेश्चन में जो एड्रेस आ रहा है तो वही एड्रेस किस में लिखना है, आपको आंसर में लिखना है। ओके, अपनी फिर मर्जी से नहीं बनाना है, आपको नहीं दिया होना तो मर्जी से बना के लिख सकते हो। ओके, नाम नहीं लिखना है इसकी जगह, अगर नाम दिया है तो नाम लिखो, वरना एक्स वाई जेड कुछ भी लिख दो। ठीक है, अब देखिए अगली जो एप्लीकेशन है वो है application for a friendly match. Application for a friendly match, तो एप्लीकेशन देखिए एक फ्रेंडली मैच के लिए, स्कूल में एक फ्रेंडली मैच होता है उसके लिए एक एप्लीकेशन है। तो imagine that, imagine that you are Chitra, Chitra या Hari studying in government secondary school Lenia. आप स्कूल में जैसे कि जयपुर लिख सकते हैं, आप जयपुर में चित्रा या हरी, लड़की है तो चित्रा और लड़का है तो हरी, आपको एप्लीकेशन लिखने है। You want to play a friendly match with class 8 of government secondary school Mokala. जो भी एक दूसरी स्कूल है उसके साथ में क्या करना, करने वाले हैं हम, friendly cricket match करने वाले हैं। तो write an application to your head master to allow you to play a volleyball match. वो वॉलीबॉल मैच करने वाले हैं, इसलिए वो क्या करेंगे, एक एप्लीकेशन लिखेंगे अपने प्रिंसिपल को ताकि वो अलाउ कर दें कि वो दूसरी स्कूल के साथ में एक friendly cricket match खेल लें। ओके, तो देखिए सबसे पहले क्या लिखा है इसमें, खुद के हैंड उसको लिख रहे हैं तो एड्रेस नहीं है तो एड्रेस की जगह आप सीधा क्या लिखा है इसने, डेट लिखी है तो आप डेट लिख दीजिए, ठीक है। एड्रेस है तो आप एड्रेस भी लिख सकते हैं, ठीक है, अपना एड्रेस लिख सकते हैं, पर ये पूरी क्लास की तरफ से लिखी जा रही है तो इसमें एड्रेस नहीं लिखा है। ओके, तो देखिए सबसे पहले क्या लिख दी, डेट लगा दीजिए आप, वही twenty two January two thousand twenty, the headmaster government senior secondary school Jaipur. Okay, उसके बाद में सर एप्लीकेशन स्टार्ट करने से पहले रिस्पेक्टफुली लिखेंगे, you beg to say that we want to play a friendly volleyball match with class eighth of government senior secondary school Molela on यानी उस जो भी आप friendly cricket match जिसके भी साथ करना चाहते हो उस स्कूल का नाम, class eighth of government secondary senior secondary school Molela on the on the our ground tomorrow tomorrow at five P M kindly grant grant your request. ठीक है, वो आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, रिक्वेस्ट करने की आपको एप्लीकेशन लिखनी है अपने प्रिंसिपल को, तो आप उस स्कूल का नाम लिख देना जिस स्कूल के साथ में आप मैच करना चाहते हो, और कौन से ग्राउंड में करेंगे ये लिख देना, अवर, अवर ग्राउंड टुमारो। ठीक है, टाइमिंग बता दीजिएगा और काइंडली ग्रांट our request, request कर रहे हैं वो। ठीक है, thank you. तो इस तरीके से आपको ये एप्लीकेशन लिख देनी है और ये एप्लीकेशन आपको अच्छे से लर्न भी होनी चाहिए। योवर्स ओबीडिएंटी, योवर्स ओबीडिएंटी की जगह वही फेथफुल लिख सकते हैं आप। ओके, और देखिए the students of class eighth, ये पूरे स्टूडेंट्स की तरफ से लिखा गया है, तभी कोई एड्रेस नहीं लिखा था, एक पर्सनल कोई लिखता तो उसका एड्रेस लिखा जाता ऊपर, समझ गए ना अच्छे से। तो आपको ये एप्लीकेशन और एप्लीकेशन नंबर, ये application for leave to attend a marriage और application number, application for a friendly match, ये दोनों आपको एप्लीकेशन अपनी कॉपी में क्या करनी है, राइट डाउन करनी है और अच्छे से इनको क्या करना है, लर्न करना है। Okay students, thank you.